नमस्कार दोस्तों, AMBEDKAR CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं बार से संबंधित प्रश्नों को। किससे संबंधित? बार से संबंधित प्रश्नों को। तो चलिए देखिए शुरू करते हैं। Question number one, one eight point four eight four eight four eight इस प्रकार डॉट डॉट, यानी one eight point four eight four eight ये क्या इन्फिनिटी तक है। इसको क्या बोल रहा है? पी बाई क्यू के रूप में निरूपित करना। अगर पी बाई क्यू के निरूपित करना तो देखिए ये वन एट पॉइंट क्या है, फोर एट, ये फोर एट फोर एट जा रहा है, मतलब फोर एट पर हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, बार कर सकते हैं। अगर फोर एट पर बार है तो देखिए हमको ये पॉइंट हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो अगर ये पॉइंट हटा देंगे तो जो संख्या पे बार होता है उसके लिए क्या उतरता है, नौ नौ, यानी वन एट, अगर पॉइंट हट गया तो यहाँ पर क्या है, फोर्टी एट। अब ये दोनों संख्या पे बार है तो इसके लिए क्या होगा, नाइन नाइन। अब देखिए अठारह गुना नाइन नाइन फोर्टी एट। अब देखिए अठारह और फोर्टी एट और नाइन नाइन कट रहा है, कितना से कट रहा है, तीन से, तो तीन से काट देंगे, या नौ से भी कट रहा है, नहीं नौ, नौ से नहीं, तीन से कटेगा, तीन एक तीन, तीन छः अठारह, और तीन से काटेंगे, तीन एक तीन, तीन तिया तैंतीस। अब देखिए अठारह पूर्णांक क्या हो गया, सोलह बटा तैंतीस, मतलब अठारह गुना तैंतीस। तो देखिए अठारह गुना तैंतीस करेंगे यानी अठारह गुना तीन, अठारह गुना तीन कितना होता है, चौवन। अब चौवन को ग्यारह से गुना करेंगे यानी ये पाँच हो गया, ये चार, ये नाइन, यानी फाइव नाइन फोर हुआ। अब प्लस में क्या है, सोलह, तो छः चार दस, नौ एक दस एक ग्यारह, यानी छः, छः सौ दस हो रहा, यानी इसका आंसर जो हो जाएगा छः सौ दस बटा में क्या हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो क्या है, जीरो पॉइंट फाइव सेवन पर बार। देखिए जीरो पॉइंट फाइव सेवन पर बार, देखिए दोनों पर बार है, पाँच और सात दोनों पे बार है, तो अगर पॉइंट हटा देंगे यानी दो संख्या पे बार है तो उसके लिए क्या होगा, दोनों के लिए नौ उतरेगा, तो फिफ्टी सेवन बटा नाइन्टी नाइन, यानी ऑप्शन हो जाएगा B right answer. Next question number तीन में क्या बोल रहा है, two point one three six पर बार है। अब देखिए ये टू पॉइंट है, ये पॉइंट से पहले तो ये तो पूर्णांक में चल जाएगा। अब बचा देखिए छः थ्री सिक्स पर क्या है, बार है। अब अगर थ्री सिक्स पर बार है यानी दो संख्या पे बार, अगर पॉइंट हटा देंगे तो दो संख्या पे बार है, उसके लिए क्या उतरेगा, दो टू नौ। अब देखिए एक संख्या पे बार नहीं है, मतलब एक पर बार नहीं है, तो इसके लिए क्या उतरेगा, जीरो। देखिए जो संख्या पे बार होता है उसके लिए नौ उतरता है और जिस संख्या पे बार नहीं होता उसके लिए जीरो उतरता है। और साथ ही जिस, जिस संख्या पर बार नहीं है वो ऊपर में क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, मतलब ये एक जो है ऊपर में क्या होगा, माइनस हो जाएगा। यानी ये दो पूर्णांक एक सौ छत्तीस में एक माइनस हुआ, मतलब एक सौ पैंतीस बटा में क्या है, नाइन नाइन जीरो। अब किससे कट रहा है, देखिए नौ से कट रहा है, नौ से अगर काट देंगे तो नौ एक नौ, नौ पाँच छः पैंतालीस, पंद्रह बार में कट गया ये, नौ एक नौ, नौ एक नौ, दस, एक सौ दस, फिर पाँच से कटेगा, पाँच तिया पंद्रह, पाँच से काटेंगे पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, यानी देखिए दो पूर्णांक तीन बटा बाईस, यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी दो पूर्णांक तीन बटा बाईस। क्वेश्चन देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार, zero point seven plus zero point zero one seven का मान क्या होगा। देखिए यहाँ पर प्लस दिया हुआ, तो सबसे पहले देखिए जीरो पॉइंट सेवन, ये सेवन पर बार है, अगर पॉइंट हटा देंगे यानी ये क्या हो जाएगा सात, एक संख्या पे बार है तो उसके लिए क्या होगा एक नौ उतर जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पर है प्लस, तो यहाँ पर दे देंगे प्लस। अब यहाँ पर देखिए zero point zero one seven पर बार, अब देखिए वन सेवन पर बार, अगर एक संख्या पे यहाँ बार है तो उसके लिए क्या उतरेगा, अगर पॉइंट हटा तो नौ उतरा। अब जो संख्या पे बार नहीं है, देखिए दो संख्या पे बार नहीं है तो उसके लिए दो टू जीरो। अब जो संख्या बार नहीं है वो ऊपर में माइनस होगा, यानी ये जीरो वन यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, यानी इसका जो मान आ जाएगा सत्रह माइनस एक यानी सोलह बटा में नाइन डबल जीरो, यानी यहाँ सात बटा नौ इसका मान आया था और इसका मान कितना आया सोलह बटा नौ सौ नब्बे, मतलब यहाँ पर सोलह बटा नौ सौ नब्बे जोड़ देंगे। अब देखिए नौ सौ नब्बे और नौ एलसीएम क्या हो जाएगा नौ सौ नब्बे हो जाएगा, नहीं हाँ नौ सौ था ना, ये नौ सौ था, देखिए गलती हो गया थोड़ा, ये नौ सौ था तो नौ सौ और एलसीएम नब्बे, तो कितना हो जाएगा एलसीएम नौ सौ और नौ नौ सौ हो जाएगा। नौ कितना बार में कटेगा सौ, सौ जाके गुना होगा सात में, यानी सात सौ प्लस का यहाँ पर हुआ सोलह, यानी सात सौ सोलह बटे नौ सौ, सात सौ सोलह बटा कितना आया नौ सौ। अब देखिए ये कट रहा तो किससे कट रहा देख लिए, तो दो चार से कट जाएगा तो चार से काट देंगे, चार एक चार बचा तीन, इकतीस हुआ, चार सत्ते अट्ठाईस, चार नौ छत्तीस, वन सेवेंटी नाइन। अब इसको चार से काटेंगे, चार दूना आठ, चार दूना आठ, चार पचे बीस, वन सेवेंटी नाइन बाई दो सौ पच्चीस। तो देखिए ऑप्शन बी जो है वन सेवेंटी नाइन बाई दो सौ पच्चीस इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, zero point zero five seven nine two, two पर बार है, ठीक है पॉइंट हटा देंगे तो एक संख्या पे बार है तो उसके लिए क्या होगा एक ठो नौ, कितना संख्या पे बार नहीं है एक दो तीन चार, तो चार संख्या पे बार नहीं है तो क्या होगा चार जीरो। अब जो संख्या बार नहीं है वो ऊपर में क्या होगा माइनस, यानी फाइव सेवन नाइन पर बार नहीं है तो फाइव सेवन नाइन क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बार बारह में नौ गया तीन, अब यहाँ नौ में आठ बचा, आठ में सात एक, यहाँ सात में पाँच दो, यहाँ पर पाँच हो जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पर हो गया नाइन के बाद चार जीरो। तो देखिए ऑप्शन हम लोग का हो गया B right answer, option B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, थ्री पॉइंट एट सेवन पर बार है, अगर थ्री पॉइंट एट सेवन पर बार है और यहाँ पर minus two point five nine, तो देखिए पॉइंट से जो पहले है अगर ये थ्री माइनस क्या करेंगे टू, अब ये पॉइंट वाला में देखेंगे, पॉइंट से बाद में देखेंगे तो पॉइंट से बाद में पॉइंट एट सेवन है, तो अगर एट सेवन है तो एट सेवन दोनों पर बार है तो क्या हो जाएगा एट सेवन बटा नाइन। अब माइनस माइनस ये क्या हो जाएगा फिफ्टी नाइन, दोनों पर बार है तो बटा में क्या हो जाएगा नाइन्टी नाइन।
तीन माइनस दो, तीन माइनस दो यानी एक हो गया। अब नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन, देखिए फ्रैक्शन के नीचे, फ्रैक्शन भिन्न में नीचे में नाइन्टी नाइन नाइन्टी नाइन है तो एलसीएम क्या हो जाएगा नाइन्टी नाइन। अब एट्टी सेवन माइनस फिफ्टी नाइन, सात में नौ गया यानी क्या हो जाएगा सत्रह में नौ यानी आठ हो जाएगा। अब बचा कितना आठ यानी यहाँ सात बचा, सात में पाँच दो, तो एक पूर्णांक अट्ठाईस बटा निन्यानबे हुआ। एक पूर्णांक अट्ठाईस बटा निन्यानबे यानी इसको हम अगर बार के रूप में लिखेंगे वन पॉइंट टू एट पर बार भी लिख सकते हैं। अगर यहाँ पॉइंट हटा देंगे तो बार के जगह में क्या होगा दो टू नाइन हो जाएगा, यानी वन बाई वन वन पूर्णांक अट्ठाईस बटा निन्यानबे, यानी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। ये तो सबसे इजी क्वेश्चन है। जीरो पॉइंट वन पर बार है, जीरो पॉइंट टू पर बार है, जीरो पॉइंट थ्री पर, जीरो पॉइंट थ्री पर बार है, जीरो पॉइंट नाइन के मान क्रमशः होंगे। देखिए वन पर बार मतलब एक संख्या पे बार दिया तो एक बटा क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा, ये दो बटा नाइन, तीन बटा नाइन और नौ बटा नौ, यानी ऑप्शन ही हो जाएगा इसका राइट आंसर ऑप्शन ए। यही हम लोग का क्या हो गया सही आंसर हो गया।